दोश्तो नमस्कार आजम जानेंगे रेकी हीलिंग थेरेपी से वेट लॉस करना आसान है और इसके लावा और भी क्या फायदे आपको मिलेंगे रेकी हीलिंग थेरेपी जपान में अपनाई जाने वाली चिकित सब अध्धती है रेकी हीलिंग थेरेपी एक जगा से सरीर को खुद के हो जासे बिमारियों से लड़ने के लिए तयार किया जाता है इलाज के लिए उपलब्ध तमाम तरीकों में रेकी हीलिंग थेरेपी को वेकलपिक चिकित सा कहते हैं जपान में रेकी हीलिंग थेरेपी से तनाओ का बेहतर इलाज संभव है स्ट्रेज की वज़ा से डिप्रेशन, नीन की कमी जैसी परिसानी बढ़ती है कई सोध में तु यह भी पाया गया है कि तनाओ की वज़ा से मोटापा बढ़ने लगता है तनाओ और मोटापा का संबन्द आपस में देखा गया है रेकी हीलिंग थेरेपी से तनाओ और मोटापा से छुटकारा पया जा सकता है चलिए जानते हैं रेकी हीलिंग थेरेपी जपान में अपनाई जाने वाली जिकतसा पद्धती है रेकी हीलिंग थेरपी एक तरह किसे सरीर को खुद की उर्जा से बेमारियों से लड़ने के लिए तयार किया जाता है इलाज के लिए उपलब्द तवाम तरीकों में रेकी हीलिंग थेरपी को वैकल्पिक चिकत्सा कहते हैं जपान की रेकी हिलिंग थेरेपी से तनाओ का बेहतर इलाज संभव है इस्ट्रेस की वज़ा से डिप्रेसन नीम की कमी जैसी परिसानी बढ़ती है और कई सोद में यभी पाया गया है कि तनाओ के बसे मोटापा बढ़ने लगता है और तनाओ और मोटापा का संबन आपस में ही होता है रेकी हिलिंग थेरेपी से तनाओ और मोटापा से चुटकारा पाया जाता जरूर है कोई भी थेरेपी सरीर को थकान और इस्टे से चुटकारा दिलाने के लिए की जाती है उसी तरह जापान की रेकी हीलिंग थेरेपी भी गी जाती है रेकी हीलिंग थेरेपी को कई तरह से किया जाता है इसमें दो मुखे तरीके सबसे ज़्यादा प्रचलन में है एक रेकी हीलिंग थेरेपी हाथ से इसपर्स करके की जाती है मतलब हम इसे टच लेवल रेकी कहते हैं दूसरी रेकी दूर से बीना छोई भी किया जा सकता है जिसे हम डिस्टेंस लेवल रेकी कहते हैं दोनों तरह के रेकी हीलिंग थेरपी से सरीर की उर्जा को जगाने का काम किया जाता है इलाज में रेकी हिलिंग थेरेपी का उद्देश यह होता है कि सरीर की सक्ती से ही सरीर के परसानी को दूर किया जाए चिकत्सा की अन्न पद्दितियों की तरह जापानी रेकी हिलिंग थेरेपी भी बिमारियों का इलाज करती है इस थेरपी में सरीर की उर्जा कास इस्तमाल से इस सरीर की विवाली दूर की जाती है रेकी इलिंग थेरपी के मुख्य फाइदों को हम इस तरह से समझ सकते है मानसिक स्वास्त को बेहतर करके तनाव और डिप्रेशन जैसी परशानियों को दूर किया जाता है सरीर की गर्मी होने पर भी रेकी थरेपी से लाब पहुचाती है बॉडी डिटक्षन के लिए भी रेकी फाइदे मन होती है डायवर्टीज और गठ्या की बिमारी के लिए भी हीलिंग इसकी वज़ा से होने वारी परशानियों को कम करती है तनाव कम करने के साथ मोटापा परबन नियंतर्ण करने के काम रेकी हीलिंग करती है अब हम जानेंगे वेट लॉस में रेकी हीलिंग थरेपी का उपयोग और फाइदे किस तरह से होते है विश्वभन में मोटापा के मुख्य वज़ाओं का तनाव, डिप्रेशन, नियंग की कमी को माना जाता है एक्सपर्ट की माने तो रेकी हीलिंग थरेपी का इस्तमाल से तनाव कम करके बहतर नियंद पाई जाज़ती है अच्छी नीन और तनाव रहित जीवन में मेटाबॉलिक रेट बेतर होने से सरीर के मोटापा कम करने में मदद मिलती है जब रेकी थरेपी की जाती है तो सरीर के सकरात्मक उर्जा का संचार होता है जब भी रेकी हीलिंग से सरीर में सकरात्मक आती है तो एक्टिव सरीर से वेट लॉस आसानी से किया जा सकता है वजन कम करने के अलावा रेकी हीलिंग थरेपी से कई तरह की बिमारियों से भी बचा जा सकता है रेकी हीलिंग थेरपी का उप्योग से बेतर मेंटल हेल्थ रहता है दोस्तों मेरी दुआरी दी होई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करूड करें साथ ही चैनल को सबस्काइब करें अगर आप नए है तो और सेर करके हमें मोटिवेट करें कि आपको हमारी कंटेंट पसंद आ रही है फिर से मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ तब तक के लिए अपना ख्याल रखें स्वस्त रहें भन्यवाद